इम्रान कसमीर कसमीर मत कर, कसमीर तुझको ही भारी पड़ जाएगा कसमीर भारत का दिल है इसे न तोड़, तोड़ेगा तो देख ले न यूत छेड़ जाएगा सेर से चली है टकराने देखो भूरी बिली कहीं पे यसर तो कहीं पे धड़ जाएगा और अपनी ओकात पे हम जो आ गए तो फिर एक भूख में ही पाकिस्तान ओड जाएगा अपनी ओकात पे हम जो आ गए तो फिर एक भूख में ही पाकिस्तान ओड जाएगा आप लोग अच्छा सुनेंगे तो मंचों से अच्छी चीज़ें आने लग जाएगी और मैं ये भी बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाह रहा था कि हम लोग शुरुआत में आप लोगों में हर जैसे भी कई कविता प्रियमी होते कविता प्रियमी नहीं भी होते हैं हमें आपका मुड़ भागने के लिए कुछ चीज़ें करने पड़ती है लेकिन लाश्ट तक भरोसा करके बैठता वो निश्चिद रूप से कवितार कविता के साथ संसकार और संसकार के साथ में आने वाले पीडी को देने वाले जिम्मेद कविता की भूमिका के लिए मुझे एक दो शेर और पड़ने हैं मुझे एक बहुत बड़ी शाहिरा अर्जुन रहबर सहीबा की एक शेर याद आता है और जो लोग दहेज टीका हमारे समाज में बहुत ज्यादा है मैं उन लोगों से अंजुम रहबर सहीबा का एक शेर कबर में मुझे दफना दिया गया चांदी की कबर में मैं जिसे चाहती थी वो लड़का गरीब था राजेंदर सिंग के सब्दों में आप ऐसा भी सुन सकते हैं कि मुझे लिटा दिया गया सोने की अर्थी पर मैं जिसे चाहता था वो लड़की गरीब थी मुझे अगले कवी की भूमी का बदलनी है मुझे उसका माहोल चिंज करना है अदर्णी सौंदांसा ने आपके अंदर वीर्रस इतना ज़्यादा फ्र दिया था कि आप लोगों को थोड़ा वापस उस उबाल खाते वे खून को मुझे थोड़ा सा आपका नॉर्मल करना है हमें मुक्यस तक पहुँचना है कुछ शोटी मोटी तुकबंदिया मैं भी कर लूँगा और फिर आप लोगों का मन हुआ रधर्णी है सौंदांसा का फिर अगर आशिरवाद मिला कि हम लोग आपकी सेवा में हाजिर हैं आज की रात हम आपके शाहत हैं लेकिन मैं उससे पहले मेरी एक गजल के चंद सेर और उसके बाद मैं मुक्यस को एक बार फिर से आमंत्रित करना चाहूंगा मेरी एक गजल है अगर आपको ठीक लगे उसके कुछ सेर पढ़ता हूं ठीक लगे तो आप आसिरवाद की तालिया उसपर भी देना और मुहर लगाना कि हाँ कभी कभी आप लोग युवा ज्यादा मिठाएं कहीं न कहीं हमारे जीवन में कुछ इस ताइप की चीज़ आती है तो ठीक लग जाए आपके कलेजी पर ठक से दस्तक दे तो बताना कि तुम्हें कोई मलाल भी नहीं हमें चीट करते हुए कि हाथ पकड़ कर लिखना सिखाया था जिसे कहीं हाथ पकड़ कर हम इस्कूल के प्रोग्राम में हाथ पकड़ कर लिखना सिखाया था जिसे कभी आज वही ग्यान दे रहे हैं ट्वीट करते हुए हाथ पकड़ कर लिखना सिखाया था कभी आज वही ग्यान दे रहे हैं ट्वीट करते हुए वैसे तो हम किसी का जवाब नहीं देते अबी थेना साथ सुनिए उन्हों समर्पित वो जहां भी है बगवान उन्हें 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 तक मेरा सेर कहुचाए वैसे तो हम किसी बात का जवाब नहीं देते आज फिर भी दे रहे हैं खुद को धीट करते हुए वेसे को हम किसी बात का जवाब नहीं देते आज फिर भी दे रहे हैं खुद को धीट करते हुए कि आज जिस उचाई पर इत्रा रहे हो राज तुम कुछ लोग दब गए हैं तुम्हें गिरीट करते हुए आज जिस उचाई पर इत्रा रहे हो राज तुम कुछ लोग दब दे हैं तुम्हें गिरीट करते हुए तुम्हें कोई मलाल भी नहीं हमें चीट करते हुए हमने दिल रोया बहुत तेरे नंबर डिलीट करते हुए और इसी टाइब की भुमिका के लिए मैं कुछ सेरो शायरी के लिए मुकेश को आमंतरित करो उससे पहले मुझे पकिस्तान का साहर दिखिए आप अगर अमन की बात करते हैं या आप अगर तहजीब की बात करते हैं या कवीताओं की बात करते हैं तो उसमें फिर शीमा यह नहीं देखे जाते हैं वेसे ही पाकिस्तान अपना ही था तो तैजीब कोई पुरा ना दूसरा नहीं है बहुत चर्चित साहर हैं जिनों बहुत ज्यादा चर्चित हो रहा है मुझे उस तैजीब हाफी की दो पंक्तियां तो शीर याद आते हैं मैं उसी सेयर्च के साथ मुकेश को वापस आमंत्रित करना चाहूँगा कि तुम्हें हुशन पर दसतरस है मौहबत वहबत बड़ा जानते हो तो पिर ये बताओ उसकी आउन्खों के बारे में क्या जानते हो का czego दुप ये साइकोलोजी साइन्स रिया जी वगेरा ये सब जानना भी अहम है पर उसके घर का पता जानते हैं उसके बाद कुछ तुक्पंदिया मेरी और उसके बाद फिर से हम से उन्दान सा के पास चलेंगे वेसे भूलते वीरस का कवियों पर अपसर ने बहुत सरंगार